हैलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में आज की वीडियो में बात करेंगे जो कि मैंने आपको हिंदी पैड़ागोजी का थर चेप्टर जो की भाषा के कार रहे हैं जिसमें बोलने और सुनने की क्या भूमी का थी वो मैंने आपको करवा दिया था अगर आपने वीडियो देखी होंगी तो आपको पता होगा नहीं देखिया तो वीडियो को डिस्टेशन में उसका लिंक दे रखा वहाँ जाकर पहले उस वीडियो को देख लिजिए तबी आप यहाँ पर आईएगा क्योंकि यह कोशन जो है आज के उसी चैप्टर से रिलेटिड है तो अगर आपने थियोटिकल पोरिशन कहीं पढ़ रखा या हम उससे पढ़ा है तो यह कोशन सौल करने में आपको असानी होगी जिसका लिंक मैंने आपको नीचे वीडियो के डिशेशन में भी दे रखा है और चैनल में अलग से अपलेलिस भी बना रखिया वहाँ जाकर उन वीडियो उसको देख सकते हो तो उसी से रिलेडिड आपके अग्जाम में किस परकार के कोशन पूछे जा चुके हैं उसके बारे में आज हम बात करेंगे तो इस वीडियो को आप एंट तक देखते रहेगा आपको सारी इंफर्मिशन मिल जाएगी चलिए शुरू करते हैं पहला कोशन क्या बोल रखा है अशु भाषन परतियोगिता भाषा की किस कोशल में विकास में साहयक है तो आपके कोई अनु भाषन परतियोगिता करवाई जा रही है और आपके किस विकास में साहयक होगा आपका सवन कोशल का विकास होगा सुनना कोशल के बारे में कौन सा कथन उचित नहीं है मतलब एक आपका कथन उचित नहीं है बाकी सारे हैं सही होंगे तो मतलब गलत वाला हमको चुनना है क्या बोल रखा है सुनना कोशल अन्य कोशल के विकास में सहिक है सुनना कोशल का विकास भासा की नियमों को पहचानने उसका निर्मान करने में सहक है तीसरा है सुनना कोशल सबसे कम महत्पून है और चोथा है सुनना कोशल मोखी कोशल के अंतरगत आता है तो option number third इसका बिल्कुल सही अंसर होगा आपका कि सुनना कोशल इसने क्या बोल रखा सबसे कम महत्पून है ये बिल्कुल गलत बात है अगर आप किसी की बातों को सुनोगे नहीं तो उसका reply कैसे कर पाओगे तो कम महत्पून कैसे हो गया तो option number third इसका गलत था और हमें गलती चुनना था नेक्स्ट है आपका भाषा कोशल में सबसे पहले किस कोशल का विकास करना चाहिए तो भाषा कोशल में आपका सबसे पहले किस का विकास होना चाहिए लेखन, वाचन, शवन या आपका उच्चारन तो LSRW में सबसे पहले किस का होता है L का मतलब listening का तो option no.3 इसका बिल्कुल सही होगा answer शवन कोशल का विकास करना चाहिए आप सब के पहले नेक्स्ट है आपका कि बच्चों की शवन योगता का विकास करने में सावजदिक सहायक है तो बच्चों की शवन योगता में विकास करने के लिए सबसे महत्पून क्या हो सकता है आपका ओडियो टेप, शब्दों का शतूलेग, प्रसपर बातचीत या भाषा प्रियोग शाला तो ध्यान रखेगा बच्चों की शवन योगता का विकास करने की बात करी जा रही है तो क्या होगा आपका प्रसपर बातचीत करना चाहिए बच्चों से जितनी आप वारतलाब करोगे उतना उसकी बोलने की और सुनने की शक्ती बढ़ेगी उसमें स्वार्दिक सहायत मिलेगी तो option number 3 इसका सही अंसर था नेक्स्ट आपका मोखिक कुशलताओं में शामिल है तो मोखिक कुशलताओं में आपके कैसा मिल है त्रीव गती से बोलने की कुशलता बोलते समय दृंताओं का प्रियोग करने की कुशलता विभिन परकार की आपचारिक अनपचारिक चर्चाओं में बेजिजग बोलने की कुशलता या तत्सम शब्दों की प्रियोग की कुशलता तो ध्यान रखी का जो मोखी कुशलता होती है उसमें आप विभिन परकार की अपचारिक अनपचारिक चर्चा में बेजज़िक बोलने की कुशलता जो होती है आपकी मोखी कुशलता में शामिल होती है तो option number third इसका सही अनसर था next question स्वयम के अनुभव अभी विक्त करना संबंधिक कुशल का संबंध किस से है मतलब आपके अनुभव आप अपने अनुभव दूसरों के साथ बाट रहे हो तो वो कुशल किस परकार से संबंध होगा शवन का, लेखन का, मौखी का विवर्ति कुशल का या आपका पठन कुशल का तो आप option number third सही होगा बोल की तो बताओगे अपनी बातों का विविक्त करोगे न तो option number third इसका बिल्कुल सही अनसर था next question हिंदी भाषा के मौखीक वहवार में शब्द के सुद उच्चारन निर्भर करते हैं तो हिंदी भाषा की जो मौखीक वहवार होते हैं उसमें सब्द का सुद उच्चारन किस पर निर्भर करता है बोलने में बल पर बोलने के सुर पर बोलने के अनुपात पर ये इन सभी पर तो ध्यान रखेगा जो भी आप करते हो मतलब जो भाशा का प्रियोग कर रहे हो मोखिक वेवार में वो आपके तीनों के तीनों चीज होती है आपके इन्पॉर्टेंट बल पर भी सूरु पर भी और उसके अनुपात पर भी तो सही कit तीनों क्या होगा आपका option No.4 सही होगा इन सभी पर आपका निरभर करता है आपका नेक्स्ट आपका धन्यवाद क्या बोल रखा है धन्यवाद ग्यापन मौखिक अभिव्यक्ति का रूप है तो धन्यवाद ग्यापन जो आपका मौकी का विक्ति किसका रूप है आपका सहित्य का, अनौपचारिक का, वहवारिक का या उप्यूक्त सभी तो ध्यान रखी का जो आपने देखा होगा अभी अधिकतर बार हर किसी कार्यों के लाप दूसरों को बड़ों को छोटों को धन्यवाद कर देते हो तो किस परकार का अभी वेक्ति है आपके अंदर वो आपका वहवारी का नहीं वेक्ति होता है जो आपकी कक्षा में अंकिता है वो अक्षा डावाले शब्दों में क्या कर रही है गलत उसका प्रियोग कर रही है तो आप उसको क्या बोलोगे पहला अंकिता को डावाले शब्दों का अपने पीछे पीछे दोहराने के लिए कहेंगे स्वेम डावाले शब्दों को सहज भाव से उसके समक्ष परस्तुत कर उससे धहरे पुर्वक बॉलने का अभ्यास करवाएंगे तीसरा उसे डावाले शब्दों की सीडी सुनाने के लिए देंगे तो जो उसकी CD बना रखी होगे आपने डावाले शब्दों को उसको सुनने के लिए देंगे और अंकिता को डावाले शब्दों की सूची देंगे मतलब जो पूरा का पूरा चार्ट होता है वो देंगे तो सही अंसर क्या होना चाहिए ज़र टीचर के रूप में आपको सुर प्यास करने आने के लिए उसे कहोगे तो option number second इसका बिल्कुल सही अंसर था next question लगबग दो साल के बच्चे तारवाली भाशा आए नहीं कि जो टेलिगराफिस के बीच होती है मैंने पेड़ागोजी में बताया था आपको क्या होता है यह आपका okay का परियोग करने लग जा तारवाली भाशा का अर्थ कहां से होता है आपका संसिक्ष्ट वाक्या का परियोग करना मुख्य अर्थ को व्यक्त करने वाली संग्या किरिया विशेशन आदी के दो शब्द वाली अभिविक्ती तार में परियोग होने वाली शब्द का परियोग यह अंग्रेजी तो ध्यान रखेगा जो आपकी दो साल के बच्चे होते हैं जो टेलिग्राफी स्पीच इस्तमाल करने लग जाते हैं वो मुख्य अर्थ को व्यक्त करने वाले संग्या, किरिया, विशेशन आदी दो शब्दों का वाली इस्तमाल करने लग जाते हैं तो जो टेलिग्राफी इ यानि कि जो दो शब्दों का इस्तमाल करने लग जाता है बच्चा, उसी को टेलिग्राफी स्पीच कहते जा है, चाहे वो संग्या हो, किरिया हो, विशेशोन हो, इस परकार के शब्द का, ओके, तो option number second इसका बिलकुल सही अंसर था, next question, बच्चों की मोखिक अभी विक्ति का विकास करने के लिए सबसे कम प्रभावी तरीका कोन सा है, तो मोखिक अभी विक्ति का जो विकास करना और उसमें सबसे कम महत्पून तरीका कोन सा है, व्याकरण आपका आधारिक्त संरचना अभ्यास, अपने अनुभव का वर्णन, बाच्चित करना ये समवाद तो ध्यान रखे को जो व्याकरणी आधारी संसे संरचना होंगी यानि कि जो व्याकरण का ज्यान दे रहो आपका मौकी का विवर्ति में विकास करने के लिए वो सबसे कम महत्पूर्ण है तो option number first इसका बिल्कुल सही अंसर था आपका next question क्या वो रखा है कलिका हिंदी भाषा में बोलते समय कई बार अटकती है आप क्या करेंगे तो आपकी क्लास में एक विध्यारती है कलिका वो क्या करती है हिंदी भाषा को बोलते समय क्या बहुत करती है बीच बीच में हकलाती है या अटकती है तो आप उसके लिए क्या करो तीसरा कक्षा में केवल कलिका को ही बार-बार बोलने के लिए कहेंगे और चौथा धैर्रे रखते हुए उसे सहज अभिविक्ती के लिए प्रोचाइट करेंगे तो option number fourth इसका बिल्कुल सही अंसर होगा आपका उच्चारण कोशल की परिक्षा किस्से से ली जा सकती है तो उच्चारण कोशल की जो परिक्षा होती है वो किस्से ली जा सकती है लिखित से मौकिक से निबनात्मक से वया वस्तुनिष्टसा से तो ध्यान रखेगा उच्छारण मतलब बोलने की बात करी जा रही है तो मौकिक परिक्षा से ली जा सकती है तो option number second इसका बिल्कुल सही अंसर था next question परस पर बातचीत मुख्यता यानि कि जो आपके परस पर बातचीत होती है वो किसके पर होती है आपकी समय की बरबादी है अनुशाशन हिलता को उत्पन करती है सुनने और बोलने के कोशल के विकास में सहायक है पढ़ने लिखने में सहायक है तो परस पर जो बातचीत होती है वो किसका विकास करती है आपका वो सुनने और बोलने की कोशल के विकास में आपका साहक होती है तो option number third इसका बिल्कुल सही answer था आपका तो यही कुछ important questions थे आपके सवन और मोखी कोशल से कुछ questions और बचके हैं तो आपको मैं next video में complete करवा दूँगा तो नीचे comment box में comment लेकर जरूर बताएगा कि आप तक आपके इंतने कोशनों में से कितने कोशन सही हुए तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो नीचे जाके वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा अगर आपके मन में वीडियो के related कोई भी doubt हो कोई भी query हो तो नीचे comment box में comment किजिएगा मैं आपका reply जरू करूँगा अगर आपने चनल कब तक सब्सक्राइब नहीं करा तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजे और उसके साथ में जो bell icon होगा उसको भी दबा दीजेगा ताकि आने वाली वीडियो का notification आपको time to time बिलती रहे तो आज की वीडियो में बस इतना ही आपसे फिर मुला कातों की next video में जब तक के लिए जय इन जय भारत